नमस्कार दोस्तों, मैं रेखा पवार PSSM ब्लेसिंग परिवार ऑडियो टीम डेरा बसी से बोल रही हूँ। ऑडियो नंबर चार में हम एक नए विषय के बारे में जानेंगे, जिसका शीर्षक है आनंद के चमत्कार। लेखक ने आनंद का स्पष्टीकरण और परिभाषा बारह पॉइंट्स में किया है। इन्हीं पॉइंट्स की शुरुआत करते हुए हम आनंद के चमत्कार को और बारीकी से जानेंगे। लेखक बताते हैं, जब मैं किशोरावस्था में था, तब मैं यह सोचता था कि किस प्रकार का आनंद हमें चाहिए, सन्यासियों वाला आनंद या फिर जीवन के योद्धाओं का आनंद। सन उन्नीस सौ उनतालीस में जब मैंने आखिरी मोनेस्ट्री में गया और वहाँ से बाहर आया, तब मैंने अपने आप को शिक्षण के लिए समर्पित कर दिया। मेरी ज़िंदगी की सबसे बड़ी चुनौती अभी भी यही है कि आनंद की शिक्षा को हर स्थिति में फैलाया जाए। अगले पन्ने आनंद के चमत्कार के बारे में मेरी भावनाओं को स्पष्ट करेंगे और उनका वर्णन करेंगे। पॉइंट नंबर एक, आनंद अस्तित्व की वह अवस्था है जिसमें हमारी चेतना बाहरी संसार, भावनाओं, विचारों और कर्मों पर निर्भर नहीं करती। ज़िंदगी की चिंगाड़ सुनाई देती है, पर वह आपकी चेतना को प्रभावित नहीं करती। आनंद का एक क्षण चेतना की शर्तहीन अवस्था का एक क्षण है। आपके पास आनंद इसलिए नहीं है कि चीज़ें और स्थिति सही या गलत है, बल्कि इसलिए है क्योंकि आनंद आपके अंतर्भाग से होकर आपके वाहनों के अंदर प्रवाहित होता है। पॉइंट नंबर दो, अपना सच्चा स्वरूप बनने के प्रयास में जब आप उसके और भी नज़दीक आ जाते हैं, तब परमानंद को व्यक्त करते हैं। इस संसार में हम सिर्फ एक ही चीज़ को खोज रहे हैं, वो है परमानंद या अनंत आनंद। जब हम खुद को तीन स्तर वाले व्यक्तित्व के वाहनों की समस्या से अलग कर देते हैं और चेतना की अनंत गहराइयों में चले जाते हैं, तब हमें अत्यधिक आनंद और परमानंद की अनुभूति होती है। परमानंद और आनंद के बीच का अंतर खोजना आसान है। आनंद उच्च भावनात्मक और मानसिक स्तर पर महसूस किया जाने वाला और अनुभव किया जाने वाला परमानंद है। परमानंद केवल आध्यात्मिक मार्ग और उच्च स्तर पर अनुभव किया जाता है।
किसी भी क्षण में परमानंद की किरण को जब हमारे व्यक्तित्व के वाहनों द्वारा या हमारी आत्मा में अनुभव किया जाता है या जब हम उस परमानंद के क्षण को कैद कर लेते हैं, तब हम आनंद को अनुभव करते हैं। बाहरी संसार, चीज़ें, लोग, परिस्थितियाँ आपको आनंद नहीं देती, पर वह आनंद को पैदा कर सकते हैं या आपके अंतर्मन से आनंद को बुला सकते हैं। उदाहरण के तौर पर जैसे सुंदरता, अच्छाई, धार्मिकता और स्वतंत्रता आनंद का आह्वान कर सकते हैं। परमानंद एक रोशनी की किरण के समान आपके सच्चे स्वरूप का ही हिस्सा होता है। आनंद आपके अंदर से तब बाहर आता है जब सही परिस्थितियाँ निर्मित होती हैं या जब यह सही परिस्थितियों द्वारा उत्पन्न होता है। पर एक बार जब आनंद बहने लगता है, तब कोई भी स्थिति या कोई भी चीज़ उसके प्रकाश को रोक नहीं सकती। आनंद के भंडार में हमारी आंतरिक घड़ी, मनुष्य की आत्मा और आध्यात्मिक मार्ग होता है। अगर यह केंद्र हमारी चेतना के संपर्क में आ जाते हैं, तब आनंद का भाव शुरू हो जाता है और बढ़ता है। जब मनुष्य अपनी आत्मा से बातचीत करता है, तब वह हृदय में मौजूद आनंद को महसूस करता है। जब वह अपनी आंतरिक घड़ी से संपर्क करता है, तब वह बड़ी शक्तियों के आनंद को प्राप्त करता है। जब वह आध्यात्मिक मार्ग को संपर्क करता है, तब इस ग्रह के लीडर की खुशी उसके हृदय में उमड़ती है। हमें बताया गया है कि आनंद का उच्चतम क्षेत्र अंतरिक्ष में होता है, पर वह अभी हमारी पहुँच से दूर है। जितना ज़्यादा आप अपने सच्चे स्वरूप में रहेंगे, उतना ही आनंद आपके पास होगा। जितना ज़्यादा आप तीन स्तर वाले व्यक्तित्व के वाहनों के द्वारा नियंत्रण में रहेंगे और उसकी समस्याओं को जानेंगे, उतना ही कम आनंद और ज़्यादा दर्द आपके पास होगा। परमानंद को चिंतन, समाधि, अति आनंद और उच्चतम स्तर की जागरूकता के द्वारा पाया जाता है। जो ध्यान करते हैं और अंत में चिंतन करते हैं, वह धीरे धीरे आनंद को प्राप्त करते हैं और अपने जीवन को गहरी खुशी के साथ भर देते हैं। एक बार एक शिक्षक थे जो एक बार समाधि की अवस्था में चले गए थे। गहरे चिंतन में उनके आसपास उनके शिष्य बैठे हुए थे। अचानक से एक तीर उड़ते हुए आता है और कंधे पर छेद कर देता है। छात्रों को समझ नहीं आता कि क्या करना है।
पर उन्होंने सोचा कि अगर उन्हें चोट ना पहुँची होती तो वह उन्हें चेतन अवस्था में ना लेकर आते, जब तक कि वह खुद से ही अपनी चेतना में ना आते। शिक्षक के होश में आने के बाद वह उस तीर के बारे में पूछते हैं, मास्टर, आपके किसी दुश्मन ने यह तीर आप पर साधा है, आइए हम इसे बाहर निकालते हैं। तब एक विशेष प्रकार की सर्जरी के द्वारा उन्होंने उस तीर को उनकी बाहों से निकाला। जितना ज़्यादा आप अपने भौतिक शरीर से दूर जाएँगे, उतना ही कम दर्द आपको महसूस होगा। जितना गहरा आप अपने अंदर जाएँगे, आनंद उतना ही ज़्यादा महसूस होगा। प्रेम अधिक अकल्पनीय होगा और आपका मन एकता और संयोग के दृष्टिकोण की तरफ काम करने लग जाएगा। आप जितना ज़्यादा अपने सच्चे स्वरूप से दूर रहेंगे, उतना ही ज़्यादा दूरी आपको आपकी सोच, विचार, भावनाओं और कर्मों में मिलेगी। आमतौर पर आनंद आपके चरित्र पर एक अद्भुत झटके के समान आता है जो फिर से गायब हो जाता है। पर अगर आप अपने आप को इसे अनुभव करने का समय दें और इसे ज़्यादा से ज़्यादा लंबे समय तक बहने दें, तब आपको यह जानने का मौका मिल जाता है कि आनंद आपके लिए, आपके शरीरों और परिवेश के लिए क्या कर सकता है। आज के लिए इतना ही। आनंद की परिभाषा को और बेहतर तरीके से समझने के लिए हम अगले ऑडियो में जानेंगे। धन्यवाद।